दोस्तो आपका हमारे यूटीव चैनल पर स्वागत हैं दोस्तो टीनेजर्स लड़कियां लड़कों की ओर सबसे ज़्यादा आकासित होती हैं खासकर 15-18 बर्स की लड़कियों को प्यार का कीड़ा सबसे ज़्यादा परेशान करता है इतना ही नहीं इस उम्र के लड़के लड़कियां प्यार के लिए कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं क्योंकि इस उम्र के लड़के लड़कियों को सिक्के का सिर्फ एक ही पहलु दिखाई देता है और वे उसे ही सच मान लेते हैं या मान लेती है चलो बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें नमबर बन दोस्तो ये बास सच है कि 15 से 18 वर्स की उम्र के लड़के लड़किया एक दूसरे की और सबसे ज़्यादा अट्रेक्ट होते हैं वही इस उम्र का जुकाओ काफी हद तक निस्वारत होता है क्योंकि इस उम्र के लड़के लड़कियों के मन में सिर्फ प्यार की ही लहरे उठ रही होती हैं लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है बैसे बैसे लोग प्यार को अपनी सारीरिक इच्छाओं की पूरती का ह आपको एक सारीरिक रिस्ता एंसे प्यारशित बना लेते हैं। किस पैप्टिन नामक हार्मोन के करण होता है जो मानव मस्तिस्त में पाया जाता है इस हार्मोन की बज़े से ही इंसान एक दूसरे के प्रतियाकरसित होते हैं इतना ही नहीं इसी हार्मोन के करण इंसान में सारीरिक इच्छाएं भी जागरे तो होती हैं थर्ड नमबर दोस्तों किसोर किसोरियों का एक दूसरे के प्रति सारी रिखवा भावनात्मक आकरसर उनके बिक्तित विकास की अतियंत सामान प्रिक्रिया होती है अगर इस आकरसन को सही दिसा ना मिले तो टीनेजर्स यानि की किसोर किसोरियों का जीवन वह संपूर ब्यक्तित बिखर सकता है इसके अलावा किसोरा वस्था में होने बाले हार्मोन परबरतन जिसकी बज़े से कम उम्र के लड़के लड़कियां सारी रिक वा भावनात्मक बदलाव से होकर गुजरते हैं इतना ही नहीं हार्मोनल परमर्तन के करल एक दूसरे के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की जिग्यासा में रहते हैं और उनमें सारी दिक फीलिंग्स का विकास भी होता है दोस्तों वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार